हेलो दोस्तों, welcome again to our learning channel. आज हम फिर से कंटिन्यू करते हैं अपने पुराने टॉपिक को। मैंने पुराने टॉपिक में आपको पढ़ाया था nutrition in human being, digestive system के बारे में। आज पढ़ेंगे कंप्लीट डाइजेशन प्रोसेस। ये पूरा जो पाचन का जो प्रक्रम होता है ये होता क्या है और कैसे होता है उसके बारे में। स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है ह्यूमन बीइंग बॉडी के अंदर में, ठीक है ना, और स्लाइड्स के थ्रू आउट हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आपने देखा हम फूड को इनटेक करेंगे। फूड को इनटेक करते ही क्या होगा, ये जो दांत होते हैं हमारे पास, ये फूड को क्रश, टीयर और क्या करते हैं, च्यू करते हैं। ये फूड को यहाँ छोटे-छोटे हिस्से में कन्वर्ट करने में, तोड़ने में मदद करते हैं। छोटे-छोटे हिस्से में नहीं, तोड़ने में मदद करते हैं। इनिशियल स्टेज यहां से स्टार्ट होती है। आगे देखेंगे, the food is taken in through the mouth. यहां पर क्या कर लिया गया, इसको टेकन इन कर लिया गया है। आगे देखेंगे फूड के बाद में फिर क्या होगा माउथ के अंदर में, इसके साथ में क्या क्या सीन होना है। Inside the mouth the food is processed to generate particles with small size. इसको यहां छोटे-छोटे हिस्सों में तोड़ा जाएगा, स्मॉल साइज में कन्वर्ट किया जाएगा, च्यू किया जाएगा। प्रोसेस का मतलब च्यू करना हो गया, चीरना फाड़ना, ये सब काम कौन करता है, दांतों का काम यही होता है, ठीक है ना। यहां पर दांतों के, ये हमें पता है जबड़े जो होते हैं इनको जॉस बोलते हैं, पर हम इनको टेक्निकल भाषा में मैक्सिबल, क्या कहते हैं, मैक्सिबल और मैंडिबल बोल दिया करते हैं। इनको हटा देते हैं साइड में। अभी आपको जबड़े का जो काम था, रोल, वो समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं, आगे चीजों को देखते हैं। तो हुआ क्या, यहां पर ये छोटे-छोटे पार्टिकल्स में तोड़ लिए गए। ये जो दिखाया जा रहा है इसको बोलते हैं सलाइवरी ग्लैंड, यानी क्या बोला गया, लार ग्रंथि बोला गया इसको। सलाइवरी ग्लैंड यानी लार ग्रंथि बोला गया। अब ये लार ग्रंथि के भी तीन स्टेजेस आपको दिखाए जा रहे हैं, एक दो तीन। ये लार ग्रंथि का यहाँ काम स्टार्ट होता है, यानी मानव शरीर के अंदर में सबसे पहले भोजन को मिलने वाली ये ग्रंथि है। ये सिंपल सी बात है, ग्रंथि क्या काम करती है, लिक्विड निकालेगी जी। लिक्विड क्या करेगा, भोजन के साथ में कुछ ना कुछ काम करेगा। देखते हैं क्या होता है। The crushed food is wetted with the saliva secreted by the salivary gland. यहां पर जो खाना, जो भोजन को हमने छोटे-छोटे पार्टिकल्स में तोड़ा था दांतों के द्वारा, उसको वेट यानी गीला किया गया। और गीला करने के बाद में वो भी किसने किया, सलाइवा ने। सलाइवा कहां से आया था, यहां से। यानी ये आपको क्लियर था कि हमारे पास में कौन सी ग्रंथि होगी, लार ग्रंथि होगी। लार ग्रंथि से क्या निकलेगा, लार ग्रंथि से हमारे पास में क्या निकलेगा, सीक्रेशन का नाम क्या है, सीक्रेशन यानी स्राव जो था, उस स्राव का जो नाम था वो क्या था, लार था। अब बात करते हैं इस सीक्रेशन के अंदर में एंजाइम भी होता है। एंजाइम का यहां पर नाम क्या था, लार एमिलेज।
यानी सलाइवरी एमाइलेज, सलाइवरी एमाइलेज। अब ग्रंथि का नाम आपको क्लियर हो गया, लार ग्रंथि थी जो लिखा हुआ है यहाँ सलाइवरी ग्लैंड, यानी मैं यहाँ भी लिख देता हूँ सलाइवरी ग्लैंड थी, ये सलाइवरी ग्लैंड थी। सीक्रेशन का नाम लार हुआ, लिक्विड का नाम लार हुआ, लार के अंदर में आपको लार एमिलेज मिला। अब ये क्या होगा यहां पर, ये कुछ ना कुछ तो काम करते होंगे। इन्होंने भोजन को क्या कर दिया, इन्होंने भोजन को गीला कर दिया। अब आगे देखते हैं, आगे और क्या स्टेप उठाया। स्टेप ये उठाया, गीला करने के बाद में so that it can pass through the soft lining of the alimentary canal, जिससे क्या है ये अंदर से गीला जब स्वरूप इसके पास आ जाएगा तो इसको आगे पास होने में दिक्कतें ना आए। आगे देखेंगे आप फिर से एलिमेंट्री कैनाल में पास होने में दिक्कत ना आए। फिर से हम देखते हैं चीजें और क्या मिलती है हमें यहां पर, फूड को खाकर, ठीक है। अब यहां देखेंगे ये ग्लैंड्स को दिखा रहा है। अब ग्लैंड्स के बारे में एक्सेसिव थिंग्स जो आपको है जूम आउट करके बताएगा। ये रहा यहां saliva contains enzyme called salivary amylase. Salivary amylase के बारे में मैंने आपको पढ़ाया। सलाइवरी एमिलेज क्या करेगा, एक्ट्स ऑन स्टार्च। मैंने आपको पढ़ाया था भोजन के अंदर स्टार्च होती है। अब ये स्टार्च को किसमें कन्वर्ट करेगा, स्टार्च क्या है, कॉम्प्लेक्स है, जटिल है, जो हमारे लिए डाइजेस्ट करने के योग्य नहीं है। ये उसको स्टार्च को सलाइवा क्या करेगा, ब्रेक इनटू किसमें कन्वर्ट करेगा, शुगर में। किसमें कन्वर्ट कर दिया, शुगर में। आपको क्लियर हो गया चीजें कि स्टार्च जो था कॉम्प्लेक्स शुगर था, अब उसको सलाइवरी एमिलेज ने, सलाइवरी एमिलेज जो सलाइवा के अंदर मिला था आपको, और सलाइवा कहां से आया था, लार ग्रंथि से आया था। सलाइवरी एमिलेज ने क्या करा, स्टार्च को किसमें तोड़ दिया, सिंपल शुगर में तोड़ दिया। ठीक है, एक स्टेप आपका यहां हो चुका है। मैं यहां क्वेश्चंस पूछ लेता हूं आपसे। पहली ग्रंथि का नाम लार ग्रंथि यानी सलाइव सलाइवरी ग्लैंड हो गया। लार ग्रंथि से जो लिक्विड निकलेगा, सीक्रेशन जो निकलेगा, उसका नाम क्या है, सलाइवा यानी लार। उस लार के अंदर में लार एमिलेज जो होगा वो क्या करने वाला है, वो भोजन जो हमने ग्रहण किया था उसके अंदर जो स्टार्च था, जो कॉम्प्लेक्स मटेरियल था, कॉम्प्लेक्स शुगर था, उसको सलाइवरी एमिलेज ने, इस एंजाइम ने सिंपल शुगर में कन्वर्ट कर दिया।
अब यहां आपको पहले ग्लैंड ने जो काम किया वो आपको अच्छे से क्लियर हो गया। आगे आते हैं, आगे देखते हैं कि आगे और क्या एक्टिविटीज हो, होती है फूड के साथ में। अब यह शुगर में कन्वर्ट हो चुका है। Food is partly digested into the mouth, और हम कह सकते हैं कि अब इसका कुछ हिस्सा यहाँ डाइजेस्ट हो चुका है। पार्टली डाइजेस्ट होना स्टार्ट हुआ, कंप्लीट नहीं हुआ। The digestion of the food start in the mouth, यानी यहाँ इसका डाइजेशन स्टार्ट हो गया माउथ के अंदर में। आगे हम देखेंगे अब आगे नेक्स्ट पार्ट में क्या होता है। फूड जब अंदर जाता है तो जाते हुए आपने देखा now the partly digested food goes down the oesophagus, वो ईसोफेगस में आता है, अंदर आता है। अब यहां मैं आपको ईसोफेगस में नीचे आएगा, देखेंगे आप फूड, ये फूड जो है यहां से कहां आएगा, डाइजेस्ट होगा। देखो अब जब फूड नीचे आता है, मैं आपको इससे पहले एक चीज बताना चाहूंगा यहां पर। देखो अब थोड़ा सा यहां एक चीज का ध्यान रखेंगे, या कंफ्यूजन होती है आपको, यहां पर दिख रहा होगा कि यहां फूड जो है, यहां फूड जो है उसको दो हिस्सों में आपने देखा होगा कि यहां पाइप लाइक स्ट्रक्चर देखो, एक पाइप ये बना हुआ और एक हिस्सा ये रहा, ये वाला हिस्सा, ये दो अलग अलग हिस्से हैं, एक फूड पाइप और एक विंड पाइप है। यहाँ एक फूड पाइप और एक ये विंड पाइप है। अब बात सारी आती है कि भोजन इतना समझदार कैसे होता है कि उसको फूड पाइप में जाना है, विंड पाइप में नहीं जाना है। ये नीचे वाला, ये वाला येलो वाला हिस्सा तो फूड पाइप हो गया और ये वाला हिस्सा कौन सा होगा, विंड पाइप हो गया। तो इतनी समझदारी कहां से आती है? तो आप यहां देखेंगे कि यहां पर एक ये येलो कलर का, इसको बोलते हैं फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर यहां मौजूद होता है, जो किसका बनाता है, कार्टिलेज का, कार्टिलेज का यानी उपास्थि का, अस्थि से छोटी वाली यानी सॉफ्ट वाली अस्थि को उपास्थि बोल देते हैं। कार्टिलेज का एक स्ट्रक्चर बना होता है, फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर होता है, ढक्कन नुमा एक चीज होती है जो कार्टिलेज के सॉफ्ट वाली हड्डी की बनी होती है। ये कार्टिलेज यानी फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर क्या करता है, जब हम फूड को इंटेक करते हैं तो ये इसको ढक देता है विंड पाइप को। तो फूड को जाने के लिए कौन सा रास्ता रहता है, ये वाला। आप याद रखेंगे, कभी होता है ना भोजन निकलते समय हमारी सांस रुक जाती है अगर भोजन यहाँ अटक गया है। क्यों अटक गया है? क्योंकि एपिग्लॉटिस, इसको जो फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर है इसका नाम होता है एपिग्लॉटिस। ये एपिग्लॉटिस क्या करता है, विंड पाइप को उस टाइम के लिए रोक देता है। जिसे ढक दिया विंड पाइप को, अब फूड कहां जाएगा, फूड पाइप में जाएगा। तो जिस दौरान यहां पे प्रेशर लगता है, यहां से फूड को नीचे निकलना होता है और नहीं निकल पाता, यानी यहां अटक गया तो यानी एपिग्लॉटिस के ऊपर आके बैठ गया। एपिग्लॉटिस पर जब बैठ जाएगा तो क्या होगा, विंड पाइप बंद हो जाएगा और हमारा या दम घुटना स्टार्ट हो जाता है। हम पानी पीकर क्या करते हैं, प्रेशर मेंटेन करते हैं, जिससे एपिग्लॉटिस के ऊपर फूड ना टिके और कहां पहुंच जाए, फूड पाइप में नीचे की तरफ चला जाए।
समझ में आ रहा है? और बस एक ही बात, हम दोनों काम एक साथ नहीं कर सकते। जब कभी भी एयर नेसल कैविटी से नाक से आती है, देखो आप देख रहे हो नासा द्वार है, ये रहा नासा द्वार, ये ग्रीन ग्रीन सा लाइट सा दिखा रखा है। जब नासा द्वार के द्वारा जब आती है, क्या नासा द्वार के द्वारा जब कभी भी एयर यहां आती है तो एयर प्रेशर मेंटेन करती है, इस पर इसको खोल देती है, एयर इसके अंदर चली जाती है। तो इस तरीके से एपिग्लॉटिस क्या करता है, रूट को डाइवर्ट करता है, फूड को फूड पाइप में जाने के लिए और विंड को विंड पाइप में जाने के लिए। ये चीजें भी क्लियर हो गई आपको। एपिग्लॉटिस किसका बना होता है, कार्टिलेज का बना होता है, एक फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर होता है। सलाइवा माउथ के अंदर में था, सलाइवरी ग्लैंड से निकला था, क्या क्या काम किया वो भी आपको क्लियर हो गया। डाउट्स अगर आपको आ रहे हैं, क्वेश्चन अराइज हो रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताते जाएं। अब मैं आगे आता हूं। अब बात आती है कि जब फूड नीचे उतरता है, जब फूड डाइजेस्ट होता है और नीचे की तरफ उतरता है, तो उतरते समय हम लोग देखते हैं वो क्या करता है, पूरी एलिमेंट्री कैनाल में जब मूव करेगा, पूरी एलिमेंट्री कैनाल में क्या करेगा, मूव करेगा। तो मूव करते समय वो क्या करता है, फूड यहां पर आपको जो दिखाया गया था कि फूड जब एंटर करता है तो एक मूवमेंट होती है जिसको बोलते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट बोलते हैं। देखिए ये रहा, फूड पाइप से जब फूड नीचे जा रहा है तो ये वॉल्स हैं किसकी, ये फूड पाइप के अंदर में जब फूड जा रहा है तो क्या है, वॉल्स हैं। आप यहां देखेंगे वॉल्स, क्या हो रहा है, ये वॉल्स कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कर रही है, यानी ये स्क्वीज कर रही है, मतलब एक तरी, एक तरीके से प्रेशर दे रही है, हट रही है, प्रेशर दे रही है, हट रही है, प्रेशर दे रही है, हट रही है, जिससे क्या होता है, प्रेशर मेंटेन होता है अंदर, कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स हो रहा होता है और फूड मूव कर रहा होता है। पूरी नलिका में ये चल रहा होता है, पूरे पाइप सिस्टम के अंदर में ये चल रहा होता है, कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्शन कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्शन, जिसकी वजह से फूड एक जगह टिकता ही नहीं है, आगे आगे की तरफ से बढ़ रहा होता है। तो ईसोफेगस में भी यही वाला मूवमेंट होता है। इस मूवमेंट को हम क्या बोलते हैं, हम इसको इस तरह के मूवमेंट को बोल दिया करते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। इसको बोलते हैं हम क्रमांकुचक गति। कौन सी वाली गति? फूड का इस आहार नलिका के अंदर में ट्रेवल करना, मसल्स का रिलैक्स करना, मूव कॉन्ट्रैक्ट करना, कॉन्ट्रैक्ट करना, रिलैक्स करना। तो ये जो चलता है जिसकी वजह से फूड आगे जा रहा है, मोशन कर रहा है, इस गति को हम बोलते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, यानी क्रमांकुचक गति। अब इस गति के द्वारा भोजन जो है इसोफेगस से होता हुआ, इसोफेगस से होता हुआ कहां पहुंच जाता है, वो पेट के अंदर जाता है। आप देखेंगे आ गया ना, this is called peristaltic movement, भोजन का नीचे उतरना। अब आगे आते हैं, आगे देखते हैं चीजों को।
Now the food enters into the stomach. अब फूड कहां जाता है? भोजन जो है वो पेट के अंदर आ जाता है। पेट के अंदर आने के बाद में the gastric glands present in the stomach release three gastric juices. अब गैस्ट्रिक ग्लैंड यानी जिसको हमने क्या बोला यहां पर, उसको बोला हमने गैस्ट्रिक ग्लैंड को, हमने यहां बोला ये क्या होती है? जठर ग्रंथि होती है, जो कहां मिलती है? पेट के अंदर मिलती है। ये क्या करती है? गैस्ट्रिक जूस यानी जिसको क्या बोलते हैं? जठर रस बोलते हैं, ये निकालती है। इसके अंदर से आपको तीन चीजें मिलती हैं। पहला मिलता है एच सी एल, जिसको बोलते हैं हाइड्रोक्लोरिक क्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। दूसरा फिर निकलता है पेप्सिन। तीसरा निकलता है mucus. HCl, pepsin, mucus यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड, पेप्सिन और म्यूकस श्लेष्मा जो है जठर ग्रंथि से निकलता है। अब यहां पर क्या हो रहा है, फूड यहां से आया, अब इसके अंदर में ये तीन जो चीजें हैं जठर रस के अंदर में मौजूद होती हैं, इन तीनों का काम क्या-क्या होता है वो हम यहां पढ़ने वाले हैं। ठीक है, इन तीनों का काम क्या होता है वो हम यहां पर पढ़ने वाले हैं। यहां देखते हैं बेटा, एक एक करके यहीं से देखते हैं, स्लाइड्स के थ्रू आउट देखते हैं बेटा। देखेंगे सबसे पहले गैस्ट्रिक ग्लैंड ने क्या करा, यहां पर जूस निकाला, गैस्ट्रिक जूस। गैस्ट्रिक जूस ने क्या करा अब यहां पर, फर्स्ट वन is HCl, ये आ गया ना, फर्स्ट वन is HCl. सबसे पहले एचसीएल होता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है। इस हाइड्रोक्लोरिक अम्ल ने क्या किया, फंक्शन गैस का काम क्या है, HCl kills the germ present in the food. ये फूड के अंदर में जो जर्म्स होते हैं उनको ये मार देता है। आगे जर्म्स को इसने क्या कर दिया, मार दिया, जर्म्स को मार दिया एचसीएल ने। It also creates acidic condition which are necessary for the digestion of proteins. मैंने आपको पढ़ाया यहां पर एचसीएल, पेप्सिन और म्यूकस, तीन तरह की चीजें बनी। एचसीएल ने दो काम किए, पहला काम जर्म्स को मारना, दूसरा काम एचसीएल ने किया वो एक एसिडिक मीडियम यानी अम्लीय माध्यम बनाकर रख देगा। क्यों? मैंने दो नाम और बताए, पेप्सिन और म्यूकस। तो पेप्सिन को कुछ काम करना होता है, तो पेप्सिन बोलता है मैं काम जब भी करूंगा तब फूड के अंदर में कौन सा मीडियम होगा, एसिडिक मीडियम होगा, अम्लीय माध्यम होगा। तो फूड के अंदर जो एसिडिक मीडियम आता है, अम्लीय माध्यम आता है, वो एचसीएल की वजह से आता है। यानी एचसीएल ने फूड को तैयार कर दिया, अब पेप्सिन आकर उसमें काम कर सकता है।
अब पेप्सिन यहां आकर क्या काम करेगा वो देखते हैं। एसिडिक मीडियम बन गया जी, एसिडिटी का रिलेशन भी यहीं से है, वो भी मैं बताऊंगा। Second juice enzyme is pepsin which digest protein partially. वो प्रोटीन को पार्शियली डाइजेस्ट कर सकता है, प्रोटीन को सिंथेसाइज कर देता है, प्रोटीन का संश्लेषण यहां हो जाता है। प्रोटीन को सिंथेसाइज कर लिया, पार्टली डाइजेस्ट कर लिया, प्रोटीन को सिंथेसाइज यहां कर लिया उसने। आगे आएंगे, देखेंगे अब दो काम हो चुके हैं एचसीएल का, पेप्सिन का। तो म्यूकस यानी श्लेष्मा क्या काम करता है? म्यूकस यानी श्लेष्मा, यहां आप देखेंगे पेप्सिन ने क्या करा, पहले पेप्सिन का रोल दिखा रहा है ये। पेप्सिन ने क्या करा, प्रोटीन को पार्शियली डाइजेस्ट किया, ठीक है ना, प्रोटीन को पार्शियली डाइजेस्ट कर लिया, वो आपका क्लियर हो गया। The third juice is mucus. Mucus का मतलब ये रहा म्यूकस जो है हमारा, ये रहा श्लेष्मा, which protects the inner lining of the stomach from the action of acid. मैं आपको बता दूं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है, ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्या होता है, स्ट्रॉन्ग एसिड्स की कैटेगरी में आता है, और स्ट्रॉन्ग एसिड हमारे शरीर के अंगों को गलाने में सक्षम होते हैं, उनको नुकसान पहुंचाने में सक्षम होते हैं। यहां एक क्वेश्चन अराइज होता है कि सर एचसीएल अगर पेट में है तो पेट की आंतरिक दीवारों को एचसीएल ने गलाया क्यों नहीं, उसको नुकसान क्यों नहीं पहुंचाया? <coughs> सॉरी, पहुंचाया क्यों नहीं, नुकसान क्यों नहीं पहुंचाया? तो म्यूकस का काम क्या होता है, पेट की आंतरिक दीवारों पर जो आमाशय है, स्टमक जो है, उसकी इंटरनल लाइनिंग्स जो होती है, जो वॉल्स होती हैं, उन वॉल्स पे सबसे पहले ये रिलीज होकर उसको ढक लेता है। अब वॉल्स, फिर म्यूकस, उसके बाद में जगह बचती है, उस जगह के अंदर में एचसीएल अपना काम कर रहा होता है। यानी एचसीएल और पेट की जो दीवार है, इनर लाइनिंग जो है, उनके बीच में दीवार बनकर कौन खड़ा हो गया, म्यूकस खड़ा हो गया। म्यूकस एचसीएल को पेप्सिन से मिलने नहीं दे रहा। उम्मीद करता हूं कि जितना मैंने आपको पढ़ाया यहाँ पे जो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स के अंदर जो तीन रोल मैंने आपको पढ़ाया कि एचसीएल ने जम्स को मारा, अम्लीय माध्यम पैदा कर दिया, मेंटेन कर लिया, अम्लीय माध्यम जब मेंटेन हो गया तो, तो जो हमारे पास में पेप्सिन है, पेप्सिन आया और पेप्सिन ने प्रोटीन को पार्शियली सिंथेसाइज कर लिया। उसके बाद में फिर क्या हुआ, म्यूकस आया, म्यूकस ने इनर लाइनिंग से एसिड के प्रभाव से पेट को बचा लिया। इस दौरान आप पेट के अंदर में देखेंगे तो यहाँ ये मसल्स होती है, स्फिंक्टर मसल होती है। ये स्फिंक्टर मसल क्या करती है, back flow of the food को रोकती है, फूड उल्टा ना जाए। हम खाना खा के लेट जाते हैं ना, कभी ऐसा होता है खाने यहाँ वापस आ गया, नहीं आता। ये फूड के बैक फ्लो को रोकती है। फूड यहाँ स्टोर होता है कुछ समय के लिए, ये आगे भी फूड को जाने नहीं देती है जब तक यहाँ पर कंप्लीट प्रोसेस पूरा नहीं हो जाता है। तो यानी यहाँ पर ये दोनों जगह स्फिंक्टर मसल लगी हुई है। अब यहां से फूड सीधा का सीधा एंटर करेगा स्मॉल इंटेस्टाइन में, यानी कहां पर, क्षुद्रांत्र में, यानी स्मॉल इंटेस्टाइन में। उससे पहले मैं यहां इस वीडियो के अंदर एक सस्पेंस क्रिएट कर देता हूं जिसको मैं रिजॉल्व करूंगा अगली वीडियो में। मैं इसको भी, digestive system को भी मल्टीपल पार्ट्स में पढ़ा रहा हूं।
digestive system में मैंने पहले आपको पढ़ाया ग्लैंड्स क्या होती है, पहली वीडियो में फिर से बता रहा हूं, मैंने पढ़ाया आपको ग्लैंड्स क्या होती है, मैंने आपको पढ़ाया कि ग्लैंड्स के बाद में एलिमेंट्री कैनाल हर जगह अलग अलग होती है। यहां मैंने एलिमेंट्री कैनाल के अंदर में जब फूड को एंटर किया तो माउथ के प्रोसेस के बारे में बताया, माउथ में क्या प्रोसेस होता है और स्टमक में क्या प्रोसेस होता है। अब यहां मैं सस्पेंस क्या छोड़ रहा हूं आपसे, आपको बता रहा हूं कि आपको यह आइडिया लगाना है कि एसिडिटी होती कैसे है। एसिडिटी कैसे होती है उसका जवाब मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा। आप तब तक के लिए अपने जवाब को तैयार करें और मैच करके देखें कि जो आंसर मैं आपको दे रहा हूं क्या वो आपको सटीक रूप से पता था। पता था तो अच्छी बात है, नहीं पता था तो ये आपके लिए मददगार साबित होने वाला है। Keep learning, keep practising.